दोस्तों, मैं दिया स्वागत करती हूँ आप सबका एक बार फिर से मेरे चैनल trendy fashion collection में। कैसे हैं दोस्तों आप सब? मैं आप सबको यही सजेशन देना चाहूँगी भाई कि बहुत ठंड हो रही है और आप सब लोग अपना बहुत ध्यान रखें। सर्दियों के मौसम में कोल्ड से बचे रहें, क्योंकि एक्चुअली क्या हो रहा है ना कि भाई कोरोना के चलते अगर किसी को कोल्ड वगैरह हो रहा है तो भाई मन में एक वहम सा आ जाता है कि कहीं कोरोना पॉजिटिव तो नहीं हो गए। तो इसीलिए प्लीज़ आप सब लोग अपना बहुत ध्यान रखें और इस विंटर में हैप्पी रहें एंड स्वस्थ रहें। तो मैं बात करती हूँ आप सबसे कि मैं फिर से आप लोगों के लिए एक अच्छा सा face paik लेकर आई हूँ, जिससे आप सब बनाएँगे और अपने फेस पर लगाएँगे तो आपकी स्किन एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट और ग्लोइंग करेगी। तो मैं उसी के अकॉर्डिंग आप लोगों के लिए एक अच्छा सा face paik लाई हूँ, जो आपको विंटर में आपकी त्वचा को बिल्कुल खिली खिली और हैप्पी एवं खूबसूरत और चमकदार बनाएगा। और इसे बनाना सिंपल है, बिल्कुल आसान है, मैं अभी आपको बता दूँगी। उससे पहले हम बात करते हैं दोस्तों कि मैंने अपने trendy fashion collection चैनल में दो वीडियोज़ डाले हैं। एक तो लेडीज़ पर्स पे डाला हुआ है और एक अनारकली कुर्ता और प्लाजो सेट पे डाला हुआ है। तो आप लोगों ने देखा होगा और मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ जानकारी के लिए कि आप लोग डिस्क्रिप्शन पे जा कर के लिंक शेयर किया है मैंने, वहाँ से अगर आप लोगों को कोई भी चीज़ पसंद आई है तो आप वहाँ से लिंक के द्वारा परचेज कर सकती हैं, आप लोगों को आसान रहेगा। तो वापस आते हैं हम लोग अपने पिछली बात पे कि मतलब मैं आप लोगों के लिए जो पैक बनाने वाली हूँ उसे आप लोग देखें और ये ऐसी चीज़ों से बना हुआ पैक है जो आपके घर पे होगा। और आपको ये भी बता दूँ कि अगर आपकी शादी होने वाली है और आप कंटिन्यू इस पैक को लगाएँगी तो आपका चेहरा बहुत ही स्मूथ, बिल्कुल बेबी सॉफ्ट बेबी जैसे बेबी की स्किन होती है ना वैसा हो जाएगा। और चेहरे के दाग धब्बे भी मिटाने में काफ़ी हद तक असरदार है। तो चलिए हम फटाफट शुरू करते हैं कि भाई मैं कौन सा पैक आप लोगों के लिए लिया हूँ। उसके लिए पहले मैं आपको बता देती हूँ कि आपको क्या क्या चाहिए। उसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए ये डाबर हनी, जो मैंने ले रखा है पतंजलि का, और भी डाबर का भी आता है, आप डाबर का भी ले सकते हैं। मैं पतंजलि का लिया हुआ है, तो आप लोग इसे किसी भी मेडिकल स्टोर से ले सकते हैं। तो एक तो पहले सबसे पहली चीज़ हो गई हनी। दूसरी चीज़ है ये दूध की फ्रेश मलाई। आपको दिखा दूँ, ये मलाई है और ये तो सभी के घर पे होती है भाई, दूध तो सबके यहाँ आता है तो सभी को मिल जाएगी। और तीसरी चीज़ है ये lemon. तो सबसे पहले हम पैक बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए हमें चाहिए हनी। तो सबसे पहले हम लेंगे एक चम्मच हनी। हनी ले लेंगे हम। हनी हनी निकाल लेते हैं हम।
ओहो, सर्दियों में तो हनी जम जाता है भाई। हनी ले लिया हमने, ज़्यादा नहीं, आपको ये पैक आप चाहें तो बना के भी रख सकते हैं, बट अगर आप फ्रेश बना के लगाएँगे तो ज़्यादा फ़ायदा करेगा। तो ये एक चम्मच मैंने हनी लिया हुआ है, एक चम्मच से कम है, आधा चम्मच ही समझ लीजिए, क्योंकि पूरे फेस में लगाने के लिए अगर तीनों चीज़ों का आप मिक्सचर तैयार करेंगे तो इसकी क्वांटिटी एक चम्मच काफ़ी है जो आपके पूरे फेस पे लग जाएगा। तो आप आधा चम्मच हनी ले लें, उसके बाद आपको लेनी है आधा चम्मच की तकरीबन मलाई, और इस मलाई को आप इस हनी के साथ मिक्स करेंगे। मिक्स करें इसे, ऐसे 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 चलाते रहें इसे, ताकि मलाई और शहद का एक ही स्मूथ सा पेस्ट बन के तैयार हो, बिल्कुल क्रीम की तरह, जो आपके चेहरे पे लगाने में आसान होगा। और इससे बहुत ही ज़्यादा ग्लो आएगा आपकी स्किन पे, और कील मुहासे के जो दाग होते हैं ये सब भी हट जाएँगे और चेहरा एकदम चमकदार हो जाएगा आपका। और अब आप हम इसमें इसमें नींबू को काट कर, वो lemon को काटना बड़ा मुश्किल हो रहा है ठंडे में, क्या है ना मेरे हाथ काम नहीं कर रहे हैं दोस्तों। तो गाइस ये lemon काट लिया है मैंने, और इसकी सिर्फ दो तीन ड्रॉप्स आपको लेनी है। दो तीन ड्रॉप से ज़्यादा भी हो तो कोई दिक्कत नहीं है यार। हमने इसकी ड्रॉप्स ले ली और ये हम आधा नींबू वेस्ट नहीं करेंगे, इसे आप फ्रिज में रख के किसी और चीज़ पे इस्तेमाल कर सकती हैं। आप, आप देख सकते हैं ये पेस्ट मैं आपको पास से दिखाती हूँ, ऐसा बना हुआ है। तीनों चीज़ों का मिक्सचर है ये, मलाई और शहद प्लस नींबू। और अब इसे आपको अपने फेस पे लगाना है, मैं आपको वही बता देती हूँ। तो एक कॉटन पे आप ऐसे ले लेंगे और इसे अपने पूरे फेस पे, इसे आप अपने पूरे फेस पे ऐसे ऐसे कर कर आराम से बताती हूँ। I hope मैंने कैप लगा रखी है तो लगाने में प्रॉब्लम होगी। इसे आप ऐसे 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 मसाज की तरह, एक लीप की तरह दोस्तों, जैसे आप face paik लगाते हैं ना, वैसी पूरे फेस पे आपको लगा लेना है। आप इस कहीं आँखों के नीचे, पूरे चिक्स पे, पूरे फेस पे आपको फैलाकर लगाना है और 10 से 15 मिनट के लिए आपको अपने चेहरे पर इसे लगा के छोड़ देना है।
उसके बाद सिंपल से नॉर्मल पानी में आपको अपना फेस धो लेना है और इसको धोने के बाद आप खुद महसूस करेंगे कि आपकी स्किन बिल्कुल बेबी स्किन की तरह सॉफ्ट सॉफ्ट, चमकदार और नेचुरल सी महसूस होगी। आपको खुद लगेगा कुछ अलग सा। और अगर आप इसको रोज़ लगाएंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। इससे आपकी जो झाइयाँ हैं वो भी कम होंगी, आँखों के डार्क सर्कल्स भी कम होंगे और त्वचा जो है उसकी रंगत ही बदल जाएगी। आपको खुद महसूस होने लगेगा। आप इसे एक हफ्ते करके देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। और अच्छा रिजल्ट पाने के लिए आप एक हफ्ते इस्तेमाल करें, उसके बाद ही मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताएं कि आपको ये face paik कैसा लगा। अगर आप इसे लगाएंगे तो वाकई में आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। और सभी लड़कियों को यार चाह होती है कि हमारी स्किन सबसे अच्छी लगे, हमारा फेस एकदम ग्लोइंग हो और चमकदार हो, खूबसूरत हो। और अगर चेहरे पे कोई दाग धब्बा हो गया तो बहुत बुरा लगता है देखने में। तो अगर आप अपने दाग धब्बों को हटाना चाहती हैं तो आप इस पैक को बनाएं और आराम से कील मुहासों से और दाग धब्बों से निजात पा सकती हैं। देखिए, किसी भी चीज़ को लगाने से पहले मैं आपको बता दूं, आप अपने हाथ पे लगा करके ट्राई करिएगा। जैसे कि मैं बता देती हूँ आपको भाई, क्योंकि किसी को कोई चीज़ सूट करती नहीं करती है। वैसे तो ये आप ड्राई स्किन, ऑयली स्किन, किसी भी स्किन पे लगा सकते हैं। तो आप अपने हाथ पे ऐसे करके थोड़ी देर लगा कर छोड़ दीजिएगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं महसूस होती इससे तो आप अपने चेहरे पे अप्लाई कर सकती हैं। वैसे तो ये इसमें सारी नेचुरल चीज़ें हैं, कोई मैंने ऐसा प्रोडक्ट नहीं मिलाया जिससे किसी के फेस को या त्वचा को हानि पहुंचेगी, ऐसा कुछ मैंने इसमें डाला नहीं है। सिर्फ नेचुरल चीज़ें हैं, मलाई है, शहद और lemon है, तो इससे किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। बट फिर भी आप अपने फेस पे लगाने से पहले आप एक बार अपने हाथ पे ज़रूर ट्राई कर लें, तो आपको ज़्यादा आसान रहेगा और आप लोगों को पता चल जाएगा कि आपको सूट कर रहा है या नहीं कर रहा है। क्योंकि किसी किसी को क्या होता है ना, चेहरे पे कोई चीज़ लगाने से पहले किसी को दाने निकल आते हैं, तो आप अपने हाथ पर लगाएं उसके बाद ही अपने चेहरे पे अप्लाई करें, तो आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा। और आप बताएं आप सब लोग कैसे हैं, कैसा लगा आपको मेरा ये होम face paik? ये तो सभी आप आसानी से बना सकते हैं, सभी चीज़ें सभी के घर पे उपलब्ध होती हैं, तो आपको कहीं बाहर जाने की भी ज़रूरत नहीं है। शहद सभी के घर पे होता है। शहद का एक और इस्तेमाल मैं आप सबको बता देती हूँ कि अगर आपके घर में कोई छोटा बेबी है और उसे सर्दी जुकाम हो रखा है तो आप उसे सुबह सुबह एक चम्मच शहद दे दें, उससे भी बच्चे को जो कोल्ड में कफ़ हो जाता है उससे बहुत आराम मिलता है। और बच्चे को अगर आप शहद में दो बूंद रस की दे देंगी तो भी बच्चे को बहुत आराम मिलेगा। और छोटे बेबी को, क्योंकि आप जानती कफ़ निकालना कितना मुश्किल होता है, वो नेबुलाइज़र वगैरह देना होता है उसके थ्रू, तो बच्चे बहुत प्रॉब्लम होती है बच्चों को।
तो अगर आपके बच्चे को कफ हो गया है और तो और अगर छोटा बच्चा है दो तीन साल का तो आप उसे आराम से एक चम्मच शहद और उसमें दो तीन बूंद आप शहद के रस की दे दें तो बच्चे को खांसी से और कोल्ड से बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। ये भी अच्छा है। शहद तो बहुत ही अच्छी औषधि है जो सभी चीज़ों में काम आती है। आप इसे फेस पे लगाएँ। आप बड़े हैं तो भी आप इसे दो चम्मच ले सकते हैं। दो चम्मच लेने से क्या होगा? सुबह सुबह दो चम्मच शहद लेने से हमें कफ़ नहीं होता, कोल्ड नहीं होता, फ़ायदा करता, चेहरे पे चमक आती है। और जो लोग अपना फ़ैट कम करना चाहते हैं, उनके लिए भी हनी एक बहुत ही अच्छी जड़ी बूटी है कि अगर आप फ़ैट कम करना चाहते हैं तो आप गुनगुने पानी में आधा नींबू और एक चम्मच शहद डालकर डेली लेंगे, उससे आप देखेंगे कि आपका फ़ैट धीरे धीरे कम हो जाएगा। तो आप इस पर भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने तो आपको शहद के बहुत सारे फ़ायदे बता दिए, दो तीन फ़ायदे। तो आप समझ सकती हैं कि शहद तो किसी को नुकसान कर ही नहीं सकता, ये तो सभी के लिए बहुत ही अच्छा होता है और सभी को फ़ायदा करता है। तो आप लोग अपने घर पे इस पैक को बनाएँ और लगाएँ और बताएँ कि आप लोगों को इससे क्या फ़ायदा हुआ, कैसा लगा आप सबको। मैं दिया फिर से आप लोगों के लिए लेकर आऊँगी एक अच्छा सा इंटरेस्टिंग वीडियो। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, गुड बाय, बाय बाय।